गुज इवनिंग अभीवन, वेलकम टू अनादर एपिसोड आफ आर शो जिसको हम कहते है दपरी शो जिसमें हम आपको बताते हैं आपके देश की बात, आपके काम की बात, आपके मतलब से जुड़ी सारी बाते और वो सब भी बातों पर हम बातचीत करते हैं जो आपके तका थोड़ा सा विकास करते हैं जिस तरह से आपने फेस्बुक पर धेरो शेयर किये हैं उसी तरह से आप हमारे यूटुब चानल पर भी जितना ज्यादा हो सके अपना प्यार बेट साहिए और जितना ज्यादा हो सके हमारे यूटुब चानल को भी शेयर और सजिस्ट इस वीडियो को जितना ज्यादा हो सके आप लाइक कीजिए और शेर कीजिए आप हमारा YouTube चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं जिसका नाम है परी टॉक्स टू देश की चंता जिसमें आप सब्सक्रिप्शन बेटन को दबाकर बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए तो शुरू करत के संकल्पपत्रों का लुकारपन हो रहा है, LJP की बात करेंगे, Congress की बात करेंगे, BJP की बात करेंगे, सबी ने पने संकल्पपत्रों की घोशना कर दी है जिसको manifesto कहा गया है और किसी-किसी ने इसको चुनावी Agenda कहा है, विदान सबा के चुनाव्ı पर हम थोड़ा सा ध् अभी अभी जिन्होंने पोस्ट शोड़ी है दो महीने पहले गुलाव नभी आजाद को भी कोरोना हो गया है महारास्ट के डिप्टिसीयम अजीद पवार को भी कोरोना हो गया है और कोरोना के जो मामले है वो थोड़ा सा डिप आया हुआ है एक दिन में पहले जहां पर एक ल करोना पर मात दे रहे हैं लेकिन जब तक कोरोना की वैक्सिन नहीं आती तब तक संक्रमट बना हुआ है इसलिए आप लोगों को साफधानी से रहना चाहिए और लगाता है मास्क उप्योग करना चाहिए मैं तो कहूंगी आप दो मास्क उप्योग करें कि जब तक दवाई नहीं तब तक धिलाई नहीं तेहारों के कालों में तेहारों की उत्सों में मार्किटों में भीड बढ़ी है तो इसलिए आपको अपने आपको सुरक्षित रखना है और कोरोना की संक्रमेंट से बचना है कोरोना लॉकडाउन चला गया है लेकिन वाइरस अभी भी जिन्दा है प्रधान मंत्री मोधी ने कहा है कि जैसे ही वैक्सीन आती है हम वैक्सीन को मुफ्त बाटने की वैवस्था करेंगे और हर भारतिये तक वैक्सीन कैसे पहुंचे उसके बारे में भी सरकार का कारे शुरू है उसके बारे में भी प्लानिंग शुरू है खेर सारे ये बुद्धों पे हम लोग बातचीत करेंगे लेकिन सबसे पहले हम बातचीत करेंगे कि किस तरह से नितिश कुमार जो बिहार के सिम है जो BJP के साथ में साजह सरकार में है BJP के साथ में गड़बंदर सरकार में है नितिश कुमार कैसे once upon a time मोदी जी के नाम से भी जिनको चिडल मश्ती थी जिनको बहुत जादा ऐलर्जी थी माननिये प्रधार मतली मोदी जी जो उस समय पे गुज़ात के CM हुआ करते थे तो उनको किस तरह से ऐलर्जी थी उसके बारे में बाचित करेंगे ये बात हैं 10 मई 2009 की जब पंजाब के लुधियाना में जब NDA का एक कारिक्रम था तब नितिश कुमार बिहार के CM थे और मोदी जी गुज़ात के CM थे और बताया जाता है कि जिस तरह से नितिश कुमार को पता था कि जब NDA की रैली निकलेगी NDA का भवे कारिक्रम होगा दिडेट थे लालकृष्ण अडवानी तो SMN नितिश कुमार ने जाने से मना कर दिया कि वो लुधियाना की 2009 की मई की रैली में वो नहीं जाएंगे और उनको पता था कि अगर वो जाते हैं रैली में और अगर वो लुधियाना का ये NDA का का कारिक्रम अटेंड करते हैं जह पर और भी जो शिरोमनी अकाली दल, JDU, LJP, जितने भी BJP के प्रमुख घटक दल थे सभी के नेता, बड़े नेता और मुखे वरिष्ट नेता सभी जमा होंगे ऐसे में नितिश कुमार को किसी भी इस्तर पर किसी भी सरकारी और गैर सरकारी और किसी भी राजनीतिक और आर राजनीतिक इस्तर पर मोदी जी के साथ में बातचीत करना या स्टेज शेयर करना नितिश कुमार जी को गवारा नहीं था, उनके जो राजनीतिक खाचे में मोदी जी कहीं से कहीं तक फिट नहीं होते थे, मोदी जी की जो राजनीतिक रणनीतिया है वो नितिश कुमार जी जो समय राइट हैं कहे जाते थे लाल कृष्णा अडवानी के उन्होंने अपनी तरफ से इनिशेटिव लिया और जब्रदस्ती उनको फोन करते रहे नितिश कुमार जी को और उन पर रिक्वेस्ट करते रहे उन पर एक तरह का दबाव बनाया कि आपको आना जरूरी है क्यों जैसे अरून जटली जी को पता चला कि नितिश कुमार जी आने के मूड में नहीं है उन्होंने फिर से दोबारा फोन किया उन्होंने कहा कि आप आएंगे तो अडवानी जी को अच्छा लगेगा और उनको लाने की जिम्बदारी संजे जहां जो एक जेडियू के सीनियर न जाना की रेली में लेकर रहा है श्रियोमनी अकाली दल मेजबान था श्रियोमनी अकाली दल ने बिलकुल भंगडा के साथ में डोल लगाडों के साथ में तलवारों के साथ में आतिश बाजियों के साथ में तमाम नेताओं का स्वागत किया और संजे जहां ने जैसे वैसे नितिश कुमार जी को कन्वेंस किया कि हम चार्टर प्लेन से चंडीगर उतरेंगे फिर चंडीगर से रोड के रास्ते हम लोग लुदियाना पहुचेंगे और बस फंक्शन अटेंड करके फोरण वापस लोटाएंगे नितिश कुमार जी जाने को तयार नहीं था लेकिन संज पर जाते हैं भीड को क्रॉस करके जैसे ही मंच पर पहुचते हैं मोदी जी पता नहीं कहां से आ जाते हैं और मोदी जी उनका हाथ पकड़के इस तरह से उचा कर देते हैं और ये तस्वीर जो है बहुत फेमस तस्वीर है जो नितिश कुमार जी को सोचने समझने का टाइम भी नहीं दिया जाता है और नितिश कुमार जी के साथ में इस तरह से उनको एहसास करा दिया जाता है हलाकि मोदी जी को ये बात पता होगी कि नितिश कुमार जी उनके साथ में इसे शेयर नहीं करना चाह रहे थे इसलिए नहीं आना चाह रहे थे लेकिन इस बात पर जो है नितिश कुमार जी को सोचने समझने का मौका भी नहीं दिया मोधी जी ने और भीड को अभिवादन किया हाथ उचा करके भीड का अभिवादन किया और भीड का अभिवादन करने के बाद में नितिश कुमार जी का ह जड़ेंटरा के चलते हैं, उनके साथ में इस तरह से तस्वीर ली गई हाध हुचा करके, और अपना खुद का सड़ेंटरा है, बोदी जी जान भूझ कर उनके साथ में इस तरह का भ्यवार कर रहे हैं। उनको पता है मोधी जी को कि नितिश कुमार जी को मोधी जी से बात करना बिलकुल ही पसंद नहीं आता है और नितिश कुमार जी को पता है अच्छी तरह से कि मोधी जी के साथ में इस्टेश शेयर करने में नितिश कुमार जी की परेशानी होती है उनका दिमागी संतुलन जो है वो किसी हद तक ये नहीं बनता और बिगड़ जाता है मोधी जी को देखने के बाद में फिर भी जान बुझकर उनके साथ में हरकत की गई वस इतना करने की देर थी और जब महां से उस function से क्योंकि वो आ से इस कदर से नाराज होगे नितिश कुमार जी की पूरे रास्ते भर संजे जहा को चिलाते रहे उन पर बोलते रहे लतार लगाते रहे उनसे कहते रहे कि यही कारण था कि मैं तुमसे मना कर रहा था। इस आदमी ने मुझे इस तरुसे हाथ उचा करके मेरा तस्वीर ले देखना ये कल तस्वीर सारे अकबारों में चलेगी इस तस्वीर के वज़े से मुझे अपने विचारों को पार्टी के सामदे रखने में तकलीफ होगी और दुनिया भर की तमाम बाते उन्होंने की और जो साजहा रहली थी उसमें उनकी नाराजगी ऐसा बताते थी कि एंड लोकसभा चुनाओं में हार गई और लाल कृष्णा अडवानी पीम नहीं बने और जिस तरह से वो मोदी जी से नफरत करते थे और कहीं ना कहीं उनकी नफरत ने एंडिये को भी परेशान कर दिया कि आखिर नितिश कुमार जी इतना जादा क्यों नफरत करते हैं और इस प वही हुआ जिसका डड़ था दूसरे दिन बिहार में दिल्ली के सारे नियूस पेपर में वही उनका उपर हाथ करके मोदी जी का नितिश कुमार जी के साथ में अभिवादन करते हुए फोटोचापा और फिर नितिश कुमार जी को बहुत जादा घुसा आया और फिर संजे संजे जहा को बतानी की जरुवत नहीं पड़ी कि आखिर नितिश कुमार जी क्या बोलना चाह रहे थे और वो जिस वजह से जाने के लिए मना कर रहे थे वो वजह काफी हद तक सही भी थी और संजे जहा को सारी बाते समझ में आ गई और संजे जहा ने माफी मांगी कि उन्हो के तोर पे होना जरूरी है और संजे जहा को काफी पश्टावा भी हुआ इस बात से फिर समय बीता धीरे धीरे उसके बाद में बीजे पी के राश्ट्रिय कारेकारणी की बैठक जो है जून 2010 में फिर से आगी मतलब करीब करीब एक साल के बाद में फिर से जब जून में 2010 म पिजय पी के राश्ट्रिय कारेकारणी की बैठक हुई उसमें फिर बीजय पी के नेता भिहार पत्तामे ये बैठक थी तो तमाम बीज़ पी के नेता भिहार चले गए जिसमें मोधी जी भी थे उन दिनों में नितिश कुमार जी ने एक डिनर का आयोजन किया, सभी मुख्यमंत्रियों के लिए डिनर का आयोजन रखा गया और बकाइदा कार्डवाट बाटे गए, कार्डवाट छपवाए गए और कार्डवाट बाटे गए जब जिन डिनर था उस दिन जब सुबा सोकर उठते हैं नितिश कुमार जी तो नितिश कुमार जी ने देखा है कि पूरे बिहार में साहर न्यूस पेपर में मोधी जी की तस्वीर छपी हुई है और जो मोधी जी ने पांच करोड का बिहार बाड़ पीडितों के लिए रहत राशीदी थी उसके बारे में बढ़ा चड़ा कर लिखा गया है और ऐसा बताया जा रहा है कि एक तरह से मोधी जी जो है मोधी जी का विग्यापनों में आभारवेक्ष किया जा रहा है मोधी जी ने कुपकार किया है और इस तरह से मोधी जी ने जो 30 लाख रुपए विग्यापन कमपनियों को देकर ये आड़टीज trillion छपवाया था बिहार के market में बिहार के airport से लेकर हर जगे पर तमाम मोदी जी के पोस्टर्स और होडिंग्स लगे हुएं थे और ये सब कुछ देखकर नितिश कुमार जी एक बार फिर से बुरी तरह से नाराज हो गये और नितिश कुमार जी ने जो उनका डिनर का कारेकरम था जो तंबू वंबू वकाईदा लग गये थे और पूरा जो dinner के cards आपने बाटने हैं, cards को वापस ले लिया जाए, और dinner जो है, cancel करवा दिया गया, और इस advertisement 30 lakhs की, जो advertisement मुधी जी ने दिती, इसके बारे में मुधिजी ने नितिश कुमार जी ने investigation करवाया, एक investigation officer राकेश दूबे को पॉइंट किया गया राकेजुबे एक पुलिस अधिकारी उनका पॉइंट किया गया और बताया कि पता करो कि ये 30 लाख रुपे का एड़टीजमेंट कौन सी संस्था ने दिया है और पता करो कि ये मुधी जी के होडिंग्स कैसे लगे और इसको लेके बहुत तो फिर एक बार फिर वही तस्वीर जो मुधी जी ने नितिश कुमार का हाथ उपर करके दोस्ती की तरह से एक भीड को अभिवादन किया था वही एक बार दुबारा तस्वीर सारे अगबारों में छपी जिसको देखकर नितिश कुमार बहुत जादा चिड़ गए और बह जाए यहुягा की पूरा मसला क्या से तो कि यह उन्होंने किसी तरह कर सवाल जवाब नहीं पूछा और अपने आप तो बिहार को पांच करोर रुपे का जो राहत राषी देकर अपना एक उपकार जताया था और बिहार के मुख्यमंत्री को नीचा दिखाने की बात थी बिहार के मुख्यमंत्री को ओचा दिखाने की बात थी और एक एहसान दिखाने की बात थी और उनकी जबरन इंसल्ट करने की बात थी सभी लोगों के सामने जिस तरह से नितिश कुमा मोधी जी ने नितिश कुमार जी का नाम लिये बिनाय कलंबा चोड़ा भाशन दे दिया उस भाशन में कहा गया कि आप लोग अभी तक उस खंदक से ही नहीं निकले जो गुजरात आकर देखिए तो आपको पता चलेगा कि हमने कैसे विकास किया है और भिहारीयों की विकास मे हमारा क्या योगदान है और भिहारीयों का हमने कैसे सम्रद्द किया है अब भिहार आकर देखिए ऐसा करकर भिहार की तारीफों के पुल बांते हुए मोधी जी नजर आया और पूरे भाशन में मोधी जी ने नितिश कुमार जी का नाम तक नहीं लिया और ये दूसरी चाल इने मरे उपर बहुत ही आकरामक वैंगे था बहुत ही घटिया व्यभार किसी राजी के मुख्यमंत्री ने मेरे राजी में आकर मेरे साथ में कया उन्होंने इंवस्टिगेशन से पूछा राकेश दूबे से जो पूलिस अधिकारी थे उनसे पूछा कि यह सब क्या था, तो उन्होंने बताया कि Friends of Bihar नाम कोई संगठन है, जो पहले कभी चर्चा में नहीं आया है, Friends of Bihar नाम के संगठन की वज़े से यह विज्यापन आये हैं, और नवसारी से सांसद, CR पाटिल, जो नवसारी से सांसद है, उन्होंने और expression ना इनके शांती दिमाग में हुई, उसके बाद में फिर से 2014 में जब मोदी जी को एक बार फिर से BJP के प्रचार अभियान समीती का अध्यक्ष बनाया गया, तो नितिश कुमा ना जाने कितने नेताओं के पास गए, गोवा से लेकर तो दिल्ली तक गए, दिल्ली से लेकर तो जहां तक उनकी पहुंच है, आडवानी, नितिन गडकरी, उसके बाद में अरून जेटली, राजनात सिंग जो समय पार्टी के अध्यक्ष थे, हर किसी के पास गए, और उन्होंने बताया कि मोदी जी को किसी भी सूरत में BJP के प्रचार अभियान समीती का अध्यक्ष नही किसी भी सूरत में नेताओं से मिलते रहें और उन्होंने बताया कि अगर मोदी जी प्रधान मंत्री बने और ऐसा उनको लग रहा था कि मोदी जी का नाम प्रधान मंत्री कैंडिडेट के तौर पर प्रस्तावित होगा, उन्होंने पहले ही नेताओं को जाजा के बताया, र किसी ने बात नहीं सुनी और आखिर प्रदानमंत्री मोधी जो है प्राइम मिनिस्टर बन गए और अब NDA का हिस्सा है नितिश कुमार तो यह सारी राजनीतिक एक अपनी रंडीती है जैसे नितिश कुमार जी ने कोशिश की कि उनको ना पसंद मोधी जी कभी भी इस तरह से बिहार ना आए और बिहार में आकर उनको नीचा ना दिखाए उनके साथ में उमंच नहीं शेयर करें एंडीय उनके साथ में शेयर ना करें एंडीय के घटक ना बने रहें उनके साथ में एंडीय का घटक ना रहें बगर नितिश कुमार जी की एक ना चली मोधी जी के सामन नितिश कुमार जी फेल हो गए, फेल होते नजर आते हैं, खिर आगे देखते हैं, बिहार में चुनावी सरगर्मिया तेज हो गई महागडबंदन में, बवाल मज गया है, और बिहार में सीटों के लेके तना तनी चल रही है, जो पार्टी चाती है कि हमारे पास में जादा सी सीटे होती है, उसको दूसरी पार्टी के काँ अचल ठान कर रहना पड़ता है, सबसे पहले तो महागडबंदन की अगर हम बात करें तो कॉंग्रेस, आरजडी और नकसली पार्टिया, और नकसली पार्टियों के साथ में कुछ छोटी मोटी पार्टिया, CPI, ML, CPI, जिसके क अरजडी की रहेगी, और 70 सीटे को दे दि गई है, उसके बाद में CPI को 6 सीटे दी गई है, CPM को 4 सीटे दी गई है, और 10 सीटे CPI, ML को दी गई है, और भी दूसरी पार्टियों को खुल मिलाकर, कॉंग्रेस और नकसली आरजडी के अलावा दूसरी पार्टियों को 39 सीटे दे दी गई है और अगर LJP की बात करें तो LJP अभी भी BJP पे डिपेंडेंट है क्योंकि JDU ने हम लोग NDA की बात कर रहे हैं, JDU ने LJP के सिर से अपना हाथ उठा लिया है और JDU जो है LJP को सपोर्ट करने के लिए सीटों के मामले में तयार नहीं थे, इसलिए चिराख पासवान को अमिज शाह के पास जाना पड़ा, negotiation करने के लिए और चिराख पासवान को अभी BJP पे डिपेंड रहना है और BJP के पास में जहां पर 121 सिटे है और 122 सिटे जो है JDU के पास में है, जिसमें JDU जो है जितन्द्रा मांझी की पार्टी को सिटे देगा और लिज पी जो है BJP से सिटे लेने को तयार है और इस बार VIP को जो है जो मल्ला जिसके लीडर है उनको किसी भी तरह की सीड देने से दोनों ही महागडबंदन ने और NDA ने दोनों ने ही मना करतिया है तो मैंने आपको बता दिया कि किस तरह से बिहार में पार्टिया लगाता लड़ रही है कि BJP को इस बार मौका था कि BJP independent अपनी पार्टी के दम पर अपने मुख्यमंत्री फेस को सामने लाकर अपने दम पर election लड़ती हूँ और अपना मुख्यमंत्री का फेस लेकर आती लेकिन ऐसा पता नहीं क्या ऐसा एतिहासिक मौका बीजेपी ने छोड़ दिया है लेकिन महागडबंधन और NDA दोनों में से अगर देखा जाए तो आप देखेंगे कि बहुत सारे जो न्यूस चैनल्स है वो लगातार नॉन स्टॉप लगे हुए हैं कि लगातार वो NDA को जहां पर चिराग पासवान है NDA में और जहां पर नितिश कुमार है NDA में बीजेपी है NDA में और बताते हैं कि कुछ जो नेता हैं कुछ जो नेता हैं कॉंग्रेस के और आर्जडी के और कुछ नकसली नेता जो बहुत फेमस हैं CPI के नेता कनया कुमार भी बहुत फेमस हैं इस तरह के नेताओं का दबदबा और इस तरह के नेताओं का प्रभाव बहुत जादा है बिहार की जनता पर और इस बार बिहार की जनता नितिश कुमार जी से असंतुस्ट है उसका जवाब आप देख सकते हैं कि जब भी नितिश कुमार जी की रेली होती है वहाँ पर उन प पंदरा साल की उपलब्धिया नहीं बताते हैं और पिछले पंदरा सालों की उपलब्धियों के बारे में ताने मारते रहते हैं तो खेर यह सारी बाते हैं लेकिन आगे बढ़ते हैं हम लोग कि आज की जो अब लेटेस्ट अपडेट से उनके बारे में बातचीत करेंगे थोड़ा सा हम लोग इंटेलेक्ट्वल डिस्कुशन करेंगे आज की बातचीत पर आपको याद है प्रशान भूशन साहब जो हमार बहुत फेमस वकील है और सोशल वरकर है और आप आदमी पार्टी में भी लीडर थे प्रशान भूशन साहब ने जो है फिर से एक बार ट्वीट कर दिया है जिसमें एक बार फिर से उन्होंने CJI जो हमारे बोबडे साब पर फिर से उन्होंने निशाना सादा है उन्होंने फिर से बताया है और उन्होंने बहुत ज़दा क्रिटिसाइज किया इसके पहले भी प्रशांद भूशन जी की बात करें तो वो कोट की आव मानना की मामल में सोमोटो केस की कारवाही जहल चुके इसके पहले भी फिर एक रुपे का जुर्माना लेकर उनको छोड़ दिया गया एक बार फिर से जस्टिस बोबडे के बारे में उन्होंने लिखा है उन्होंने बताया है कि जस्टिस बोबडे ने जब वो MP में गए तो काना किसली नेशनल पार्क में घूमने के लिए उन्ह जाने के लिए उन्होंने बीजेपी द्वारा प्रवाइट किये गए विशेश चौपर का इस्तेमाल किया वो भी उस समय में जो बीजेपी के बागी विधायकों का मामला इनके पास में लंबित है। जब बागी विधायकों का मामला मध्यप्रदेश से इनके पास में लंबित है। ज़स्टिस बोबड़े को विशेश चौपर काना किसली पार्क में घूमने के लिए और ना ही नाकपुर जाने के लिए उनको लेना चाहिए था। इसको देखके उन्होंने ट्वीट कर दिया पिट से जबरदस्त हमला सीजे आई जस्टिस बोबड़े पर प्रशान भूशन जो बहुत फेमस वकील है उन्होंने किया है। देखते हैं इस मामला बहुत दिल्चस्प होगा। कि कि ऐसा इन्होंने दूसरी बार किया है। पहली बार में आपको मेरे काफी सारे वीडियो प्राक्रमन करवा रहे हैं एक तो बताते हैं रीपा बिक टीवी लगातार उद्व सरकार के पीछे पड़ा हुआ है शुरसना सरकार के पीछे पड़े हुए है रीपा बिक टीवी के नबगो स्वामी नमबर दो कंगना रणाव लगातार उनके पीछे पड़ी रहती है फिर CBI को किसी भी तरकी जाच महारास्टर में करना है तो सबसे पहले राज्य सरकार से अनुमती लेनी होगी और ऐसा सरफ पहली बार नहीं किया इसके पहले ममता बैनर जी ने और ममता बैनर जी के सरकार पश्रीम बंगाल में और राजस्थान सरकार ने भी इस तरह के निर्णे पहले ले लिये हैं केंदे सरकार के खिलाफ कि अगर केंदे सरकार को CBI इजाज किसी भी मामले में करानी है उनके स्टेट्स में, महरास्टर में, पश्रीम बंगाल में या राजस्थान में तो राजस्थान सरकार की अनुमत आवश्यक है और अनुम्र्ति लेनी जरूरी है तो इस तरह की चीजे हैं मुंबई फिल्म इंडिस्ट्री पर ताबड़तों हामला करने वाली कंगना रनाओत पर मुंबई पुलिस ने 26-27 अक्टोबर को पेश होने के लिए और जाच में सायोग करने के आदेश जारी किये हैं और कंगना रनाओत के साथ उनकी बहन रंगोली चंदेल को भी यह आदेश है ऐसा मजिस्ट्रीड का फैसला है जो उनके द्वारा उन पर एक F.I.R. दायर की गई थी राजद्रों की F.I.R. दायर की गई थी इस मामले में मजिस्ट्रीड का एक फैसला है कि कंगना रनाओत उनकी बहन को 26-27 ओक्टोबर को एसाइफायार के चलते पुलिस स्टेशन जाना होगा और जाच में सायोग देना होगा कि क्या कमना रणा उतने वास्तों में राज़्द्रो किया है इस तरह से महारास्टर सरकार के खिलाफ लगातार उल्टे सिदे बयानात पेश करके उसके बाद में हम देखते हैं कि 18 ओक्टोबर को ट्विटर ने जो है लेह की जियो टैग लोकेशन लेह की वो चीन में बता दी है जिसको लेकर भारत ने जो ट्विटर है ट्विटर को चेताबनी दी है और ट्विटर के CEO है जैक डोर्सी Jack Dorsey को बताया है कि वो संबेदन शिलता के साथ में काम करे और ले हैं भारत का GEO TAG location है जो अभी GEO TAG location चीन में बताया जा रहा है तो Jack Dorsey को संबेदन शिलता के साथ काम करने के लिए भारत सरकार ने चेतावनी दे दी है उसके बद में चीनी जासूस के निशाने पर PMO, सुरक्षा उपकरण और दलाई लामा थे और ये सारी जानकारी जो है हमें आज मिली है कि चीनी जासूस के निशाने पर भारत के प्रधानमंत्री ओफिस से लेकर दलाई लामा और सुरक्षा उपकरण भी थे आगे बढ़ते हैं कि कॉंग्रेस ने बिहार में अपना चुनावी घोशना पत्र क्या जारी किया और कॉंग्रेस अपना चुनावी घोशना पत्र किस तरह से आगे बढ़ा रही है कॉंग्रेस ने बताया है कि वो अगर उनकी सरकार आती है तो वो कर्ज माफी करेंगे सबसे पहले तो कर्ज माफी करेंगे, महेंगाई को बढ़ने नहीं देंगे, कर्ज माफी करेंगे और बिजली, मुफ्त बिजली की सुविधाय करवाएंगे, कॉंग्रेस ने ये भी कहा है कि अगर उनकी सरकार आती है सूबे में, अगर कॉंग्रेस की सरकार बिहार में आती है तो वो करप्शन को दूर करेंगे और बिहार को विशेश राज्य का दरजा प्राप्त करवाएंगे जिस पर योगी आधित्यनाथ ने राहूल गांधी के खिलाफ कहा है उन्होंने कहा है कि राहूल गांधी पाकिस्तान की तारीफ करते हैं और जो पाकिस्तान की तारीफ करता वो देश का हित कैसे कर सकता है और जिसको देश का हित नहीं सोचना होता है उसको राजनीती में नहीं आना चाहिए तो इस तरह से अपनी बिहार रेली में मैं आपको बता दू योगी आदित्यना जो है बिहार के स्टार प्रचारक है और उन्होंने राहूल गांधी पर ये श पाकिस्तान अफगानिस्तान हमारे देश से कोरोना को बहतर तरीके से हैंडल कर रहा है उनकी GDP हमारे यहां से बहतर है और उन्होंने बताया था कि IMF का चार्ट देखेंगे हम उसमें भी पाकिस्तान और अफगानिस्तान बांगलादेश जो है उनका पर कैपिटल इंकम हमारे बहतर है तो इसलिए शायद Yogi Aditynaath ने राहुल गांधी पर शिकनजा कासा है उन्होंने का है कि पाकिस्तान की तारीफ करने वाले राहुल गांधी जो है देश हित नहीं चाहा सकते है और अगर वो देश हित नहीं चाहते हैं ऐसे लोगों को राजनीती करने का कोई अधिकार एसे लोगों को राजनीती नहीं करनी चाहिए तो यह सारी चीजे सामने निकल के आरही है उसके बाद में हम देखते हैं कि ना सिर्फ कॉंग्रेस बल्कि और भी दूसी पार्टियों ने अपने राजनीतिक अजेंडे के चलते अपने मैनिफेस्टो जारी किया है चिराग पास बात की चिराग पासवान ने बताया है कि अगर उनकी पार्टी सत्थामें आती है तो वो सबसे पहले करुप्शन को दूर करेंगे उन्होंने बताया है कि अतल भीहारी वाषपई के सपनों पर कारेशनी की कि जाएगी अटल भ्यारी वाश्पई के सपनों को वह साकार करेंगे और सभी नदियों को जोडने की योजना पर तेजी से कारे किया जाएगा। उन्होंने ये भी बताया है कि उन्होंने जो भी मैनिफेस्टो में वादे लिखे हैं वह सारे ही वादे पूरे किये जाएंगे इसके अलावा ने आपको बता दू तेजस्वी यादो लगातार विहार सरकार पर निशाना कसे हुए हैं और चिराग पास्वन के अलावा तो बिहार की सरकार ने 15 सालों तक क्या किया है। कि वो केंदर सरकार जो है उनकी बात माने और केंदर सरकार किसी भी हिसाब से इन क्रशी बिलो में MSP को गैरंटी लिखे। विधान सबा में ये विधायक पारीद करने की बात की है। जिस पर केजरीवाल ने उनको पाट पढ़ाया है कि पंजाब सरकार को ये समझना चाहिए कि केंदर सरकार द्वारा पारीद बिलो पर राजे सरकार कुछ नहीं कर सकती है। तो जो कुछ करना है वो केंदर सरकार को ही किसान बिलो पर करना पड़ेगा, फामर्स बिल पर करना पड़ेगा। राजे सरकार इसमें कुछ भी नहीं कर सकती, कुछ थोड़े बहुत संशोधन पॉसिबल है रेरेस्ट केसिज में, मगर इस पर अगर कुछ भी काम करना है तो वो केंदर सरकार ही करेगी। अमेरिका में कोरोन से मरने वालों की संख्या जो है बता रहे हैं कि दो गुनी हो गई है, अमेरिका में लगातार केसे बढ़ रहे हैं और न्यूजिलेंड में भी जो बता जाता है कोरोना मुक्त हो गया था एक समय में, न्यूजिलेंड में भी एलेक्शन के बाद में अब विश्वह भी पुरेःग्य यह क्विश्वम के जो पहाने होगों कि पचिस लाग के सपास पुल संक्रम मरिजों की संख्या होगे, यह पुरेःग्य विश्वम है, हमारे घाल में खालनेст книgen Daug Traps से work के विश्व में महत भीiden सीजक्शन होगे लेकिन कोरोना वेक्सिन का ट्रायल थामा नहीं है ब्राजील में भी उसके बाद हम बताते कि डोनाल्ड ट्रम्प जो है वो अपने रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री को इंडिया बेंजेंगे और उनकी ये कूट नितिक चाल बताई जा रही है अमेरिका की बात आई तो मैं मैंने आपको मैंने आपको बता दू उनकी कूट नितिक चाल बताई जा रही विशशक्योदारा और ये डोनाल्ड ट्रम का स्टेटमेंट है कि हमको चुनाव से जादा हमारे लिए रिष्टे महतवपूर्ण है इस तरह की बाते रिष्टे जरूरी है ऐसा कुछ स्टेटमे चुनावी माहोल जो है बहुत तेज है तीन नवेंबर को अमेरिका में रास्टपती के चुनाव है और अभी चुनावी सरगरमिया महाँ पर भी बहुत जादा तेजी से आगे बढ़ रही है और हमारे याँ पर तो खेर विदान सभा चुनाव है ही लेकिन इन सब के चलते जो कोरोना का कहर है वो बढ़ता नजर आ रहा है और मरने वालों की संख्या अमेरिका में बढ़ गई है जो बहुत जादा चिंता की बात है उसके बाद में MP में शिवराज सिंग के खेमे में दो मंत्रियों ने स्तीफा दे दिया है वो शायद उनको दिये गए टिकेट से औ और शिवराज सिंग चोहान ने उनका स्तीफा भी मंजूर कर लिया है उसके अलबा महारस्ट के बहुत बड़े एक नेता थे एकनात खड से आपने नाम सुनाओगा एकनात खड से ने भी BJP पार्टी के नेता है उन्होंने भी पार्टी से नाराज होके अपना स्तीफा दे और ऐसा बताया जा रहा है कि बाहुबली द्वारा हमेशा ही इस तरह की दानराशी दी जा रही है और तेलंगाना और हैदराबाद में बाड का प्रकोब जो है उससे अभी तक 38,000 लोग जो है बाड की चपेट में आ गये हैं और घर से बेगर हो गये हैं और बताया जा रहा है कि मरने वालों की संख्या करीब करीब 2,000 लोग मर चुके हैं बाडो के चलते हैं खेर इग्जक्ट आकडे तो कोई भी रिलीज नहीं करता है और अफिचल आकडे बता रही हूं मैं आपको जो अफिचल आकडे मेरे सामने आ रहे हैं उसके बाद में टाइमसनाव सी वोट पोल के अनुसार अगर बिहार में आज एलेक्शन होते हैं तो NDA को बताया जाता है कि 40% लोग NDA को वोट दिना चाहेंगे जैसे मैंने आपको बता दिया सी वोटर ताइमसनाओ का सी वोटर जो है या आज तक है जो भी न्यूस चानल है वो हमेशा ही NDA को आगे बताएंगे क्योंकि NDA में जो है BJP भी महातवपोन घटक है तो BJP की सभी लोग तारीफ करेंगे और BJP को आगे बढ़ाने की बात आती है उसके बताते हैं कि UPA को 31.8 प्रतिशत लोग UPA को वोट करेंगे जो की काफी पीछे है लेकिन बताया जा रहा है कि NDA को 40% लोग जो है 41% लोग ए दो करेंगे जो NDA के लिए बड़ी खुशी की बात है मनगर नितिश कुमार जी के लिए खुशी की बात नहीं है जो J.D.U. के नेता है और जो NDA की तरफ से मुख्य-मंत्री है NITiş कुमार को विःखार चुनावी सभा में भी किसी ने उनको चपल मार दी थी, हलाकि उनको दो चपले मारी गई, एक उनके सिर से होकर गुजरी और उनकी छाती पर लगी हैं, वैसे ही नितिश कुमार जी को भी पत्थर, किसी युवा ने पत्थर मार दिया और फिर युवा को चेतावनी देकर पोल में 42% लोग नहीं चाहते बिहार में किसी भी हिसाब से कि नितिश कुमार उनके नेता बने बिहार के आगे बढ़ते हैं कि चिराक पास्वा ने बताया है उनके संकल पत्र में कि कि B.J.P. का भी घोशना पत्र रेलीज हो गया है और B.J.P. ने भी बताया है कि 3 लाख शिक बिहार में ऐसा बिजेपी ने कहा है कि फ्री वैक्सिनेशन पूरे बिहार में लगेगा, सिचाई सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएगी और पानी का अधिकार हर बिहारी को दिया जाएगा और ये भी बताया गया है कि बिहार में 19 लाख नौकरिया मिलेगी जिस पर सोशल मीडिया में ट्रेंड चल गया है कि जब तेजसफी आदो ने 10 लाख नौकरिया बताई थी भीहार में, तो बिजेपी ने कहा था कि 10 लाख नौकरिया कहां से लाओगे, अब बिजेपी खुद अपने घोषना पत्र में 19 लाख नौकरिया कहां से लाएगी, हमेशा ही हर 25% वादे भी जनता के साथ में जो किये हुए है उसको फुल्फिल करने के लिए सक्षम नहीं रहती है लेकिन वादे तो वादे हैं वादो का क्या है खर इस पर चिराग पासवान ने कहा है और उन्होंने ट्वीट भी किया है उन्होंने कहा है कि अफसर शाही और घोटाले बं जीत जाते हैं तो बिखार हार जाएगा उन्होंने ये भी कहा है कि अगर NDA के सरकार आती है तो वो साथ निश्चे घोटालों में जाज करवाएंगे और वो कोशिश करेंगे कि पूरी तरह से करप्शन को उखाड़ फेके और जितने करफ्ट ऑफिसर्ज है वो सबकी सब जेल में जाकर बैठ हैं तो चिराग पासवान हलाकि बताया जा रहा है कि काफी आकरामक है और जोशी कि अगल में आज चुनावी घोशना पत्र वो काफी पहले रिलीज कर दिया था और फिर बी जेपी ने भी आज अपना चुनावी घोशना पत्र रिलीज किया यंके बड़े-बड़े बादे संकल्प पत्रों में लिखी हुए बड़ी-बड़ी बातें कब तक पूरी हो पा मौके पर नारी शक्ति की महत्ता बताई है, प्रधान मंतिरी ने बताया है कि अगले साल चुनाव है और बिजेपी का जो अभियान है तब ही सफल होगा जब महिलाओं को विश्वेश सम्मान दिया जाएगा, महिलाओं को सपोर्ट किया जाएगा, उन्होंने बताया कि नारी शक्ति जो है, उसका महत्व सबसे अधिक होता है और बिजेपी का यही विचार है, यही बिजेपी का संकल्प है और नारीों को सपोर्ट करना ही बिजेपी का संसकार है, इस तरह की बात उन्होंने किये, उन्होंने कहाए कि पश्रिम बंगाल में तेजी से विकास किया तरह से वचन बद्ध है और इस बार चुनावी प्रचार में वर्चुल रेली करते हुए अमिर्शाह और मोदी जी ने पूरी बीजेपी ने एक तरह से कमर कसली है और बीजेपी जो है ममता सरकार को जड़ से उखार फेकना चाहती है। आगे बड़ते हैं सुषान सिंग के प्रकरण में सुषान सिंग राजपूत की मौत के प्रकरण में जहां पर CBI द्वारा या कोट द्वारा यह नहीं बताया गया है कि अबेटमेंट सुसाइड है या मॉडर है या सुसाइड है हाई कोट ने रिपाब्लिक चैनल को जम के जनमत ले रहे थे हैं आपकी जो हत्यारे हैं उनको क्या सजा मिलनी चाहिए आप किसी की मौत पर इतने भावनाहिन कैसे हो सकते हैं क्या शुषान सिंग के मामले में नेने लेना आप की अधिकार छेतर में आता है? क्या चिला-चिला के शुषान सिंग की सुसाइड के पारे जो है और यह एश्वरे कपूर लगाता चीक-चीक कर जो है सुषान सिंग के लिए अपनी आवाज उठाते रहते हैं खैर बहुत खुशी की बात है कि इतना जादा सुषान सिंग से प्यार कर रहे हैं मगर हाई कोट के नियमों का जो है यह पुरी एक सेकें मुझे टाइम दे मुझे बाज आता रिपाबिक चैनल के अपने मामलेको सुप्रीम कोट मे ले गाते हैं सुप्रीम कोट ने कहा था कि हम हाई कोर्ट यह अभेला नहीं कर सकती तो आपको महारास्टा हाई कोर्ट बॉलिवूड और शुसांद की मद पर लगातर अनब गोस्वामी जी और उनकी टीम बनी हुई है लगातर और लगातर अपराधी इस लगता है जिनौने का बॉइकटट किया थ93 लगता है जिन लोगोंने शुशंद के साथ में पाटीज की थी , जिन को सुशंद की अफेयर ज मलामत करने का कारे करम शुरू रखा यह मुहीम जो है काफी इंट्रस्टिंग मुहीम एक तरह से अर्नब गोस्वामी ने एंटेटेंडमेंट के लिए रखी है और कहते हैं इसी के सब के चकर में लगाता है रिपाब्लिक चैनल जो है टी आरपी में नामबर वन की पोजेशन क्योंकि सुषान सिंग को न्याय दिला घर घर में हर बच्चे का और हर मा का और हर महिला का दाइत्व समझ रही हमारी देश की जनता इसी को लेकर अर्नब गोस्वामी का चैनल जो है सबसे यादा पसंद किया जा रहा है अर्नब गोस्वामी जी के इस चैनल को जो है नंबर एक माहौल है और आज बतादू कि जिस तरह से चुनावी सरगर्मिया चल रही है उसी के बीच में पीम मोधी ने अपना कल शाम को छे बजे राष्टर को संबोधन किया है जिसमें उन्होंने मेरे ख्याल से सात्वी बार उन्होंने संबोधन किया है उन्होंने 112 दिन के बाद में देश को संबोधी किया है उन्होंने बताया कि मानोता को बचाने के लिए सबी देश एक साथ काम कर रहे हैं और उन्होंने बताया कि स्वास्त मुसीबत से बशने के लिए हमारे देश में 90 लाख बेड का अरेज्जिमेंट है जो हमारी सरकार ने क अपने साथवे संबोधन में लगातार उनोंने कहा है कि जब तक दवाई नहीं तब तक ढिलाई नहीं कोरोना में लॉकडाउन तो खतम हो गया है लेकिन वाइरस अभी भी जिन्दा है तो वाइरस से बशना आपका काम है आपके प्राणों की रख्षा आपके हाथ में मतलब एक बार फिर से आत्म निर्भरता का पार्ट जो है मोधी जी ने फिर से एक बार हम सब लोगों को पढ़ा दिया है लेकिन मोधी जी किसी बी तरह से जिस तरह से पी-पी किट्स के घोटाले हो रहे हैं, मैलाओं के रेप हो रहे हैं, चीन की जो आक्रम अक्रवई अपनाय उसको लेके मोधी जी ने कोई बात नहीं की, तेभारों में, मार्किटों में भीड बहुत जादा उमड रही है, लेकिन सावधानी बहुत जादा जरूरी है और जब तक जरूरी ना हो, तब तक बाहर ना निकले, ऐसी गुहार प्रधानमंतरी मोधी जी ने लगाई हुई है, जिसको लेकर राहुल गांधी जी ने एक बार फिर से निशाना साधा है, राहुल गांधी जी ने कहा है कि पीए मोधी आकर यही सब बात करते हैं, लेकिन एक भी सवाल अगर मैं पूछूंगा तो उसका जवाब मोधी जी नहीं देते हैं, मोधी जी के पास में किसी भी सवाल का जबाब नहीं है राहुल गांदी जी ने कहा है कि अगर चाइना के विशए में या जीडिप के संदर्ब में या बेरोजगारी के आपडों के संदर्ब में जहां पर 1.89करोर नौकषिया चली गई है, ऑफिशियल नौकषिया चली गई है संगठित छेत्रों की नौकरिया चली गई राहूल गांधी ने कहा है कि PM के पास में किसी भी सवाल का जवाब नहीं है मैं गैरंटी देता हूँ कि मैं अगर कोई भी सवाल पूछूँगा तो उसका जवाब देने की हिम्मत मोधी जी नहीं करेंगे और मोधी जी किसी भी सवाल का जवाब नहीं देते हैं इसी तरह की गुमाओदार बातें मोधी जी आकर करते हैं राहुल गांधी ने पिछले कुछ दिनों पहले दो दिन पहले शायद कमलनात को भी जो मुख्य मंतरी उम्मिदवार है एनपी से उनको भी फटकार लगाई थी जहां पर कमलनात ने इमर्ती देवी जो सिंधिया खेमे की मंतरी है इमर्ती देवी उनको बताया जाता है कि जादा पड़ी लिखी विधायक नहीं है उनको कमलनात जी ने आयचम बता दिया था जिसको लेकर राहुल गांधी जी ने कहा था कि यह बहुती दुक्की बात है कमलनात मेरी पार्टी के नेता है मगर में नीजी तोर पर इस तरह की बातची का समर्थन नहीं करता हूँ इस तरह की बात का समर्थन नहीं करता हूँ कमलनात चाहे कोई भी हो उनको इस तरह की शब्दावली के लिए माफी मांग ली ची जबकि कमलनात जी ने उसका reply दिया था कि मैंने ऐसे आइटमों की लिस्ट होती है वैसे ही विधान सभा क जो भी उमीद्वार होते हैं मंत्री होते हैं वो भी एक तरह से आइटम होते हैं किसी चेकलिस्ट के वो दिमाग में रखकर मैंने उस अंदर्व में उनको आइटम कहा था मेरा इमर्थी देवी को अपमानित करने का कोई लक्ष नहीं था कोई उदेश नहीं था इस तरह की बाते सामने आ रही हैं लेकिन प्रधान मंत्री मोधी को लेके एक बार फिर से राहूल गाधिने ने शाना साधा है उन्होंने काए कि प्रधान मंत्री जी किसी भी सवाल का जवाब नहीं देते हैं जबकि इसी तरह की बाते करते रहते हैं जो बाते ये लगातार कर रहे हैं औ और तेवारों के काल में, तेवारों के समय में, जहां मार्केट में इतनी सारी भीड बनी हुई है, हमें अपने आपको घरों में सुरक्षित रखने की जरुवत है, आत्मेहरी बरता का इस तरह का पार्ट मोधी जिना हम लोगों को पढ़ाया है, अच्छी बात है, क्रशी कान के खिलाफ विधान सभा में प्रस्ताव पारीत करेंगे, ऐसा ही लगातार राजस्थान सरकार कहती आ रही है, कि हम इस तरह का प्रस्ताव पारीत करेंगे, जिसमें केंद्र सरकार द्वारा पारीत ये तीन क्रश्वी कानून निरस्थ हो जाएंगे, उन्होंने कहा है कि ये किसी भी तरग का दबाव बना कर या किसानों की जमीन पर किसी भी तरग का डावा करने वाले को भी जुरमाना और तीन साल की जेल होगी उन्होंने बताया है कि हमने ये फैसला इसलिए दिया है ताकि अन्न दाताओ की परिशानियों कम खतम कर सके उन्होंने कहा है अन्न दाताओ को क्यों अपना धरना खतम करके अपने अपने काम पर लोटें और पंजाब सरकार उनकी विकास और उनकी परेशानियों के उपर ध्यान देने के लिए बैठी है और शीग रही प्रशी कानूनों को निरस्त किया जाएगा पंजाब में नए अध्यादेश इन प्रशी कानूनों के खिलाफ पारिक किये जाएगे मैंने आपको बताई दिया केजरिवान ने सीरे से खारिस कर दिया है कि अगर इसमें कुछ भी सुधार करने हैं या प्रशी कानूनों को निरस्त करना है निश्क्रिय करना है तो केंदर सरकार को ही नया अध्यादेश लाना पड़ेगा राज्य सरकार ऐसा नहीं कर सकती है खेर आगे बठते हैं बीहार में गया जिले में जब नितिश कुमार अपना भाशन दे रहे थे थे तो मंच पर इवान पथर फिख दिया है और बताया जा रहा है कि नितिश कुमार ऐसा यسी लिए कर रहे है नितिश कुमार के साथ में लोग क्योंकि लोग פरेशान हैं लेक को कांग्रेस, LJP और RJD का और BJP के अजिंडे बताएं, चुनाभी मैनिफेस्टों बताएं मैंने आपको, तो JDU के हिसाब से नितिश कुमार ने अनाउंस किया है कि अगर उनकी सरकार आती है, अगर NDA आती है और एक बार फिट से अगर बिहार की सरकार उनने, बिहार की जनता फ्री में सवरूरजा से रोशन कर देंगे, उनके घरों को सवरूरजा की उपकरम जो है, भीहार में हर यजगहे पर लगएंगे, पुरे बिहार को, जो है, Smart City बना देंगे, भीहार के हर गाव को Smart City बना देंगे चात्रों को जिला इस्तर पर तक्निकी ट्रेनिंग दी जाएगी, मतलब जौब से रिलेटेड ट्रेनिंग जो है चात्रों को जिला इस्तर पर दी जाएगी, उन्होंने ये भी बताया है कि उन्होंने ये मन बनाया है कि बिहार, अगर इस बार वो बिहार में फिर से CM बन कर आत तो इस तरह की कुछ बातें जो है उन्होंने की लेकिन फिर भी उसके बावजूद भी युवाओं की तरफ से उनको पत्थर बाजी का सामना करना पड़ा यही इसी तरह का हाल कुछ पश्रिम बंगाल में हैं जहां पर ममता सरकार पांडाल में प्रबेश की पांडाल में ही एक साथ कारे करताओं के साथ में 45 लोग ही मात्र पांडाल में उपस्तित हो सकते हैं ऐसा करकर हाई कोट ने ममता सरकार के मिशन पर रोक लगा दी है जहां पर एक तरफ तो बीजेपी अपना अपनी चुनावी रेलिया लगातार कर रही है वही पर एक दूसरी तरफ जो ह भक्तों का दिल जीतने के लिए ममता मिशन का ये जो भक्तों को दुरगा पांडाल में पूजा के लिए अलाओ करना जो है निश्क्रिय या पूरी तरह से मना का हाई कोट की मना ही के बाद में फ्लॉप हो गया है ममता जी का मिशन और अब सिर्फ पंद्रा लोग ही सरी पैत जो ममता जी का हिंदुत्व कार्ड था वो हिंदुत्व कार्ड पूरी तरह से बीजेपी के खेमे में नजर आ रहा है गौर करने वाली बात हो भी कि इसके पहले भी ममता बैनर जी ने एक हजार पंडितों को मुफ्त आवास और भोजन की वेवस्था करवाई थी और ममता ब जी का हिंदुत्व कार्ड भी फ्लॉप कर दिया है और मिशन को एक तरह से ठंडा कर दिया है खेर आज के लिए इतना ही और आप हमारा योटुब चैनल सब्सक्राइब कर लीचिए जिसका नाम है परी टॉक्स्टु देश की चंता यह हमारा नया चैनल है और जिसको सब्सक झाल टो झाल